Global Humanitarian Leader और शांती दूत गुरुदेव श्री श्री रवी शंकर ने National Medical Oxygen Grid Project के अंतरगत Art of Living International Center बेंगलूरू में सिलेंडर फिलिंग स्टेशन के साथ भारत के पहले IoT सक्षम Mobile Medical Oxygen Plant का उधगाडन किया इस प्रोजेक्ट का मूल आधार, ऑक्सिजन उतपादन के नियंतरित स्रोत, सिलेंडर फिलिंग स्टेशन और एक पंक्शनल डिस्रिबूशन नेटवर्क के लिए एक मजबूत सिस्टम बनाना है ताकि अंतिम दूरी तक Medical Oxygen की उपलब्धता और डिस्रिबूशन सुनिश्चित हो सके प्रोजेक्ट के हिस्से के रूप में पहली बार IoT सक्षम कंटेनरी कृत Oxygen Generator ट्रक को हरी जंडी दिखाए गए उदगाटन के समय गुरुदेव ने कहा कि ये एक बहुत ही आवश्रक समाधान है जिसे कई विज्ञानिकों के सहयोग से विक्सित किया गया है ये कम लागत वाला समाधान रूरल और अर्बन एरियाज में Medical Oxygen की सप्लाई में सहायता कर सकता है आर्ट अफ लिविंग इसकी जानकारी देने और गाउं में इसे डिस्टिब्यूट करने में पूरी तरह से सहयोग करेगा ये देखते हुए कि भारत के जादतर आबादी गाउं में केंद्रित है और कई गाउं अभी भी बड़े नगरों और शेहरों से अच्छी तरह से जुड़े हुए नहीं है ये ग्रामेंड भारत केंद्वित दिजाइन ग्रामेंड एलाकों में सुरूर स्थानों तक वित्रण और मेडिकल ऑक्सिजन की उपलब्दता संभव और सुनेश्टित करेगा ऑक्सिड के संस्थापक मलिका अरजुन दंडिनावार ने कहा कि आए हम आपको ये सपष्ट कर दें कि सवधारना की कलपना कोविट 19 महमारी के कारण नहीं की गए थी हालकि इस दौर में पूरे देश में मेडिकल ऑक्सिजन की मांग में अचानक बढ़ोतरी हुई थी ये नाशनल मेडिकल ऑक्सिजन ग्रिट गाउं से शेहरों की और मरीजों के प्रवास को रोकने के मूल उद्देश्ट के साथ ग्रामीन स्वास्ते सेवा की बुनियादी धांचे के मजबूत नीव रखने का एक प्रयास है ये योजना आई उटी टेकनोलजी का फायदा उठाकर हमारे सरकारी अस्पतालों की जवाब देही कौशल और सशक्ती कर्ण सुनिष्चित करेगी ये गरीबों की समस्या का समधान करेगा क्योंकि ऑक्सिजन प्लांट आम दोर पर इंडस्ट्रिल एरियाज में दूर स्थित होते हैं और डीलर तालुका में नहीं केवल शहरों में होते हैं जो निष्टित घंटों तक काम करते हैं तालुका और कम्यूनिटी हिल्च सेंटर्स में ऑक्सिजन सिलेंडर बैंक का नर्मान होगा और स्टोरेज कंट्रोल के लिए आई ओटी टेक्निकल का फायदा लिया जाएगा हमें गौर्मेंट होस्पिटल में एक मरीज पर प्रति घंटे साथ रुपे और प्राइवेट होस्पिटल में इसका तीन से पांच गुना जादा खर्च करना पड़ता है ये प्रोजेक्ट जरूरत मंदों को मुफ्ट ऑक्सिजन सुनिश्चित करने के लिए एक क्रॉस सबसिडी तंत्र पर काम करेगा उद्घाटन परियोजना में ऑक्सिजन भरने की लागत को वर्तमान में 200 रुपे से 80 रुपे घटा कर प्रति सिलेंडर कर दिया गया है गवर्मेंट होस्पिटल में ऑक्सिजन की चूरी को रूखना, ऑक्सिजन प्रोडक्शन प्लांट में आई ओटी की तराती से सही मात्रा, शुद्धता, दबाव और संचालन की अब्धि सुनिश्चित होगी मौझूदा इंफ्रास्रक्शर का फायदा उठा कर शेहर की सीमा के भीतर, सुलब फायर ब्रिगेड स्टेशनों को भी ऑक्सिजन सिलेंडर फिलिंग स्टेशनों में परिवर्तित करना मौझूदा जन्शक्ती को ट्रेंड करना इस प्रकार घर पर स्थित वा गौवर्मेंट और प्राइवेट हॉस्पिटल में स्थित मरीज़ों को 24 घंटे 7 सब्ता के दिनों और साल के 365 दिन ऑक्सिजन की उपलब्धता सुनिश्चित करना इस योजना की परिकल्पना एक बड़े और घनी अबादी वले देश में सुधूर स्थानों तक वित्रण सुनिश्चित करने के लिए एक ग्रामिंड भारत के इंडित दिसाइन के रूप में की गई है छोन्त अफिजन वीद इसरेपर्ट्स इसरेपोग्ट अर्पॉट जाओस्टी और इसरेपटिट, जिए किर ताहर रचॉटिए ट्विन पारू च्राइबलीगी कि रचिद ढख साजब ही निए्ट और अच्छुटुटूट तुटूटाद वर में वाक्टाम इत making oxygen available and that too free for the needy and the poor fourth accountability arresting pilferage of oxygen in government hospitals deploying iot as suggested by our honorable prime minister in oxygen generation plants will ensure correct volume purity pressure and duration of operation fifth redressal in case of failure of oxygen plants emos emergency medical oxygen system is our patent product which serves as a standby to assist failure any source of medical oxygen generators liquid medical oxygen tanks or cylinder banks in hospitals immediately like that of a firefighter or an ambulance on call six medical oxygen containerized plant technology principally containerized plants are factories on wheels this technology is aptly named as plug and play station it finds application in diverse fields of engineering from water treatment power construction sector to defense applications the containerized plants mounted on trucks can go to any location plug into the power source some come with captive source and efficaciously sense the purpose for which it is designed we are the first indian company to have indigenously designed and manufactured an india-centric robust medical oxygen containerized plant with cylinder filling station that will enable in creating a medical oxygen grid for our country seven location we would like to see that every district has one medical oxygen containerized plant located in the fire brigade station of the particular district or taluka by doing this we can ensure that we'll train the firemen to operate this as the oxygen station as well we can we all understand when we know that the fire brigade personnel are idle for 350 days in a year if we could train them to operate this containerized plant and fill cylinders oxygen would be available 24 bar 7 365 days to all the people why have we chosen fire brigade stations essentially because of these two reasons availability of man staff secondly they are all located within the city limits this becomes accessible to all people the true growth of our nation will be measured by addressing this constitutional right of every citizen life is very fragile you can live without food and water for a day or two not without a breath for a few minutes i humbly request you to respect life we all need to respect life that's why we say every life is a blessing every breath gratitude serva janina sukina bowanto serva santu nikah miya jan jay Ende जमु शहर में पहली बार 007 सुपरमाट लाया है इंपोर्टेट ग्रॉकरी की फुल रेंज एंटीक गिफ्ट आइटम्स की एक्स्ट्रा रेंज फ्रोजन फूड, परसनल केर, ड्राइफ रूट, ग्रॉसरी, टॉइस सहेट कॉस्मेटिक्स की फुल रेंज इस फेस्टिवल सीजन में 007 सुपरमाट आपको दे रहा है सभी आइटम्स पर अप्टू 20 परसन तक का दिसकाउंट तो देर किस बात की अपने त्योहार की खुशियों को करें दो गुना हमारा पता है 007 सुपरमाट, कनाल रोड, नियर निधीश अपार्टमेंट, प्रवीन चोक, तिकुटा नगर, एक्स्टेंशन जम्मू 2 1 9 1 3 5 1 3 1 3 5 1 ...